नमस्कार दोस्तों, मैं Ashwani Pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। कनाडा ने एलिगेशन लगाया India के ऊपर कि Hardeep Singh nijjar को India ने मरवा दिया। अब देखो, कनाडा के पास इस बात का सबूत होता तो इंडियन गवर्नमेंट के साथ में वो शेयर करती, इंडियन गवर्नमेंट ने डिनाई भी कर दिया। लेकिन मान लो कि उसके पास सबूत है, क्योंकि फाइव आइज नेशन जो है, जिसमें न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूके और कनाडा और अमेरिका आता है, उन लोगों के इंटेलिजेंस ने माना जा रहा है कि कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करी है। मान लो ये प्रूफ कर ले जाते हैं और India के ऊपर एलिगेशन भी लगा दिया, India ने डिनाई भी कर दिया है, तो इसके अलावा और कनाडा कर क्या सकता है? क्या कनाडा जा सकता है international court of justice में? अगर ऐसा करता है कनाडा और जाने की कोशिश भी करता है, तो पहली बात तो international court of justice जिसको कहते हैं वो इतने छोटे मुद्दे पे सुनवाई नहीं करता है, इग्नोर कर देता है। मान लो सुनवाई करता भी है तो कैसे करेगा, क्योंकि India और कनाडा दोनों कॉमनवेल्थ नेशन है। कॉमनवेल्थ नेशन उन देशों को कहा जाता है जिसपे कभी ब्रिटेन ने राज किया था, तो उसमें कनाडा भी आता है और India भी आता है, तो ये उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर आते हैं दोनों देश। तीसरी बात क्या है कि अगर यूएन चार्टर की बात की जाए तो यूएन चार्टर के हिसाब से ये इलीगल माना जाता है। किसी दूसरे देश में उस देश के नागरिक को मरवा देना या हत्या करवा देना ये गलत माना जाता है, उस देश की सोवरेनिटी के अगेंस्ट माना जाता है और ये बिल्कुल ठीक नहीं है, मतलब ये उल्लंघन माना जाएगा इंटरनेशनल कानून का। लेकिन इस पर भी बहुत ज़्यादा कुछ एक्शन ले नहीं सकता है, क्योंकि ऐसा बहुत बार हो चुका है। कासिम सुलेमानी को मरवा दिया था अमेरिका ने, ओसामा बिन लादेन को मरवा दिया था अमेरिका ने पाकिस्तान में घुसकर और एक्सेप्ट भी कर लिया। इसराइल ने भी न्यूक्लियर साइंटिस्टों को मरवाया है, फिलिस्तीनी लीडर्स को मरवाया है और एक्सेप्ट भी कर लिया कि हमने मरवाया है। साथ ही साथ में रसिया ने भी ऐसा किया है, चाइना ने भी किया है। और अभी हाल ही का मुद्दा देखा जाए तो एक नॉर्मल कंट्री जिसकी बहुत बड़ी इकोनॉमी नहीं है, बहुत बड़ी साख भी नहीं है, पर कैपिटल इनकम अच्छी है, जैसे कि सऊदी अरेबिया की बात कर रहा हूँ, मोहम्मद बिन सलमान के ऊपर ये आरोप लगाया गया था कि सलमान खशोगी को मरवाने में उनका हाथ था, क्योंकि वो मारे कहाँ गए थे? टर्की में। और कहाँ मारे गए थे? सऊदी अरेबिया की जो वाणिज्य एम्बेसी है उसके अंदर मारे गए थे। पहले वो कभी सलाहकार हुआ करते थे सऊदी अरेबिया की लीडरशिप का, लेकिन एक टाइम के बाद उनका आपस में मतभेद हो गया और वो अमेरिका चले गए। उसके बाद में क्रिटिसाइज करते रहे लगातार सऊदी अरेबिया की रिजीम को और मोहम्मद बिन सलमान को, जो क्राउन प्रिंस थे उस टाइम पे, बाद में वहाँ के हेड बन गए। तो कहने का मतलब ये है कि ऐसा बहुत बार हो चुका है, बहुत से देशों ने बहुत से ऐसे लोगों को मरवा दिया जो उनके देश के लिए खतरा पैदा करते थे। ऐसे में international court of justice कुछ नहीं करेगा। दूसरी बात क्या है, जब यूएन चार्टर की बात आती है उसका उल्लंघन माना जाता है, तो पहली बात उनको प्रूफ चाहिए। दूसरी बात क्या है कि इसके लिए फिर कनाडा के ऊपर यूएसए ही प्रेशर बनाना शुरू कर देगा। और अगर वहाँ वोटिंग होती भी है एक टाइम के लिए कि सब लोग मिलकर India के इस एक्ट को कंडेम करो, तो उसमें कुछ देश हैं जो सपोर्ट करने के लिए आ सकते हैं, बट मोस्ट ऑफ देश जो है India के साइड में ही खड़े हो जाएंगे, क्योंकि कनाडा की इस टाइम पे कोई इज्जत बची है नहीं वर्ल्ड स्टेज पे। जब से इन्होंने हुंका को बुला के सम्मानित कर दिया अपनी हाउस ऑफ कॉमन्स में, उसके बाद में इनके साथ कोई खड़ा होना चाहता नहीं अपनी इमेज बचाने के लिए, क्योंकि वो नाजी जर्मनी का Soldier था, उसको बुला कर इतना ज़्यादा इज्जत दिया, इस वजह से अब लोग इनसे गुस्सा है। इसराइल ने तो बहुत ज़्यादा कंडेम किया था और रसिया ने तो पब्लिकली माफ़ी मांगने के लिए कहा था, हालांकि उन्होंने मांगा भी है, लेकिन वो लगातार रसिया को क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं। ऐसे में ये देखने को मिलता है कि India को इससे कोई नुकसान होने वाला नहीं है, थोड़ा बहुत नाम घसीटा जा रहा है, जो नाम खराब होना था वो हो गया, अब और कुछ कर नहीं पाएंगे JustinTrudeau. और इनकी गवर्नमेंट को जो न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी है जगमीत सिंह धालीवाल की, वही बैक कर रही है, इस वजह से लगातार जो है उन्हीं के लिखी हुई स्पीच को बोल रहे हैं, यानी वो जो लिख कर दे देते हैं वही आके ये बोल देते हैं ताकि ये पावर में बने रहें।